ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। महाशिवरात्रि के दिन जरूर खा लेना दो चीज़ें, इससे आपकी मनोकामना होगी पूरी। आप सभी जानते हैं कि महाशिवरात्रि पर बड़ा महत्व होता है हम जो भी प्रसाद खाते हैं उसका, क्योंकि ये साक्षात भोलेनाथ का आशीर्वाद है। और आज के दिन प्रसाद आपको जरूर खाना है। जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, पुत्र की कामना है, धन की कामना है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है, तो दोस्तों आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय बेहद ही ज़्यादा चमत्कारी और प्रभावशाली है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो बहुत जल्दी आपको लाभ मिलेगा और आपके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाएंगी। महाशिवरात्रि के दिन प्रथम पैर से लेकर के चतुर्थ पैर तक जागरण किया जाता है, यानी पहली पैर की पूजा से लेकर के चतुर्थ पैर की पूजा की तक जो है रात्रि जागरण किया जाता है, जिसका बड़ा महत्व है। रात्रि जागरण ना कर सके तो प्रथम पैर और चतुर्थ पैर की पूजा तो आप जरूर करें। धतूरे का फल कहते हैं कि नकारात्मकता को खत्म करने के लिए और साथ ही मनोकामना पूरी करने के लिए भगवान को धतूरा जरूर चढ़ाना चाहिए। धतूरा चढ़ाएं, धतूरे के साथ आपको केले का फल, बेर का फल भगवान शिव को चढ़ाना है, अपनी इच्छा बोल करके। एक प्लेट में धतूरा रख लें, केले का फल रख लें, बेर का फल रख लें और उसमें आप भांग की पत्तियां रख लें हरी हरी, भगवान के सामने रखेंगे। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आप अपनी इच्छा बोल करके अपना नाम और गोत्रोच्चारण करके भगवान को समर्पित कर देंगे। सरसों के पुष्प इस दिन अपनी इच्छा बोल करके, जैसे किसी के शरीर में काफ़ी समय से कोई परेशानी चल रही है या फिर आपका व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, व्यापार में आप बार बार परेशान रहते हैं व्यापार की वजह से, तो दोस्तों आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। यह उपाय बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी और प्रभावशाली, यानी ग्यारह आपको सरसों के पुष्प ले लेने हैं। ग्यारह सरसों के पुष्प आप ले लें और यह सरसों के पुष्प भगवान शिव को समर्पित करें, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। भगवान शिव को इस दिन पंचामृत अर्पण करें, दूध, दही, घी, शहद, शक्कर आदि। साथ ही भगवान को बेर का फल बेहद ही प्रिय है, बेर का फल भगवान को जरूर चढ़ाना है। तो दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ पुत्र धन प्राप्ति। वैसे तो आप हर साल जैसे पूजा करते हैं पूजा करें और भोजपत्र पर अपनी इच्छा लिख करके सफ़ेद चंदन से या आप लाल चंदन से अपनी इच्छा लिख करके और यह भगवान के चरणों में रख दें। और भगवान को फिर आपको क्या करना है, बेर का फल चढ़ाना है और साथ ही आपको भांग का प्रसाद चढ़ाना है। भांग का प्रसाद ज़्यादा तो नुकसान करता है, लेकिन लिमिट का यानी चरणामृत के रूप में आधी चम्मच के करीबन आप जरूर लें। और बेर का फल इस दिन आपको जरूर खाना है। साथ ही नारियल का बीज और शिवलिंगी के बीज अगर आपको मिल जाते हैं, पुत्र की कामना है तो शिवलिंगी का बीज शिवलिंग पर चढ़ा करके चावल के साथ में खाली पेट जरूर खाएं।
इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। ओम नमः शिवाय।